अच्छा ये बताओ, हिसाब लगा के अगर हर महीना 1000 रुपया डले तो साल भर में कितने हो जाएंगे? 12,000। अच्छा एक बात और बताओ, अगर घर में दो बहुएं हुई तो ये हर परिवार को मिलेगा। मेरी बात जरा ध्यान से सुन लो भाई, बैठे बैठे सुनो, इतना मत आओ। अगर दो बहुएं हुई तो ये हर परिवार को मिलेगा, मतलब पति पत्नी और उसके बच्चे, एक परिवार, तो ये हर परिवार को मिलेगा। तो दो बहुएं हुई तो कितने हो जाएंगे? अरे जोर से बोलो, 24,000। और इधर किसान कौन कौन बैठे, जरा हाथ उठाओ। अगर किसान परिवार हुआ तो प्रधानमंत्री जी देते हैं 6,000, देते हैं कि नहीं? और मामा जी देते हैं 4,000, कुल कितने हो गए? तो 24,000 दो बहुएं के वो हो गए और 10,000 ये मिल गए, तो कुल कितने हो जाएंगे? अरे कितने हो जाएंगे? 34,000। और घर में अगर सासू जी है और उनकी पेंशन बंधी है 600 रुपया महीना, तो मैंने सोचा वो भी बढ़ा के 1,000 कर दे शिवराज, तो फिर सासू जी को कितना मिलेगा? अरे बताओ हिसाब लगा के, कितना? 12,000। तो 34 और 12 कितने हो गए? 44,000। अब ईमानदारी से बताना मेरी बहनों, देखो गिर मत जाओ, गिर मत भैया, वो 44,000 सुन के गिर ही जा रहा है। अब ये बताओ मेरी बहनों, बताओ बहनों की हालत सुधर जाएगी कि नहीं? जोर से बताना, सुधर जाएगी कि नहीं? बताओ, कभी और कांग्रेस ने ऐसी योजना बनाई थी क्या? ये योजना मेरे दिल से निकली है मेरी बहनों, ताकि तुम्हारी जिंदगी में मैं खुशहाली के पल ला सकूं। मेरा विश्वास है मेरी बहनों, बहन के खाते में अगर पैसा आएंगे तो ये पैसा वो फालतू खर्चा नहीं करेगी। एक बार भाई तो फालतू कर सकते हैं, कहीं इधर उधर उड़ा दें, लेकिन बहनें या तो बेटा बेटी की पढ़ाई में लगाएंगी। वैसे तो फीस इस मामा ही भरवाएगा, उसकी चिंता मत करना। बच्चों को कुछ अच्छा खिलाएगी, फल सब्जी दूध दाल, अच्छे काम में खर्चा करेंगी, वो कहीं इधर उधर खर्चा नहीं करेंगी, और इसलिए परिवार की हालत सुधर जाएंगी। और एक बात और, सास बहू का प्रेम भी बढ़ जाएगा।
सासू जी कहेंगी बहू के खाते में भैया 1000 रुपया महीना भेज रहा है, तो बहू को भी रोटी में घी लगा के घी चुपड़ चुपड़ के दो। बोलो सही बात है कि नहीं? और अगर सासू जी को 1000 रुपया मिला तो बहू कहेगी रात में सोने के पहले जरा मम्मा की पैर दबा दूं जरा, तो सास बहू का प्रेम भी बढ़ जाएगा, बढ़ जाएगा कि नहीं? तो बताओ ये अच्छी योजना है कि नहीं? तो सुनो मेरी बहनों, 5 मार्च के दिन इसके आवेदन फॉर्म भरे जाएंगे, शुरू करेंगे। और एक बात मेरी सुन लो, कहीं भटकने की जरूरत नहीं है कोई को। कलेक्टर कमिश्नर आए, सांसद जी हमारी साध्वी जी बैठे, तोड़ के रख देंगे। जनता के लिए फूल से ज्यादा कोमल और गुंडे बदमाशों के लिए वज्र से ज्यादा कठोर है हमारी सरकार। शांति और व्यवस्था, सुशासन जनता को देते हुए Madhya Pradesh की सरकार आगे बढ़ रही है और हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में देश आगे बढ़ रहा है। अभी रामेश्वर जी ने आपको बताया, मैं भाइयों को भी कहना चाहता हूं, हम कहते थे कि हमारे गांव में हैंडपंप लग जाए, मेरी बहनों अब हैंडपंप नहीं, पाइपलाइन बिछा के और तुम्हारे घर में टोटी वाला नल लगा के पीने का पानी देंगे, ताकि टोटी खोलो तो झरझर पानी आ जाए, ताकि बहनों की और गांव की भी जिंदगी सुधर जाए। एक नहीं ऐसे अनेकों काम आपके सेवक के नाते ये Shivraj Singh Chouhan कर रहा है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार कर रही है, साथ में प्रज्ञा सिंह जी कर रही है और आपके जुझारू कर्मठ और यशस्वी विधायक भाई रामेश्वर शर्मा कर रहे हैं। मैं रामेश्वर जी विकास की नई गंगा बहाने के लिए आपको बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूं और जायज काम जितने होंगे वो सब विकास के लिए किए जाएंगे और जनता की जिंदगी बदलने में भी कसर नहीं छोड़ूंगा। मैं तो आपको दिनों रात साथ दे रहा हूं, बोलो आप सबका साथ मिलेगा? अरे भैया को साथ देंगी सब, इधर से हटो, इधर वाली बहनें भी साथ देंगी। भाजपा की सरकार के साथ चलेंगे, मोदी जी के साथ चलेंगे, मामा के साथ चलेंगे, तो आप।